चाचा रहा है अरे वे तो ले गिये जिसकी थी ले गया किसने छोड़ी अरे वो तो सुर्जी था दिवान जी और ओर भी थे वे तो ले गिये अरे भेंस कहा है वा भेंस तो भेंस वाला ले गया वह जब उनके रहा था मेरी ना फिर कैसे ले गया वह तो अपी नहीं बता रहा था रहा खोईद ले गया अच्छा तो इस ते भूज नौकरी का छोड़ रहा मैं क्यों चोट रहा तो तो कहरा था अगर उसकी पाई तो मैं वह समझ गया ना या पैसे दे किदरे देके करें हुए वी मैंने लिए पैसे ऐसे दे थी बैहंस ऐसे दे दी इतना सूदा ना तू मैं जानू तुझा तू तो अपने बाप को भी फिर ही नहीं छोड़ सकता ओए रसाब सबात कर हाँ तो फेर इसाब देना बैश का मैंने ल बात कर लेंगे मैडम कहीं कि वहाना लग रही है राजबीर तुझे बतानी पड़ेगी सारी बात मैडम से कितनी पत्तिमी से कर गया मेरे साथ यार सुर्जीत पाल तू इतना न फेल लग रहे हैं स्टाप की बात है कोई बात निए थोड़ी हो वे हम भी नोगरी कर रहे हैं मै साजबीर से कह रहा था कि मैडम उससे साधी करना चावा है मैंने तो ना कर दी मैडम मेरे सामने गिलगा रहे थी साधी के लिए अच्छा ऐसा बोल रहा था वो जाओ बुला कर लाए उसे मेडम मज़मत वे जो ना वो सच में मान जएगा कि मैं बताया होगा शत्रपार तु यार सुर्जीत पाल ते पर आवाली बात कहके मैं और फंसा दिया वो तेरे की राड़ी मदे भी जुगल खोर मन ना गा तुट रहा है कहा है मैडम मैडम अंदर है तुझे बुला रही है हां मुझे तो बुलाई रही होगी चमचे तनलंक लगायोंगे तु मेरी पूच रहा हा के बात ती क्या बक्वास करते हो तुम यू सुर्जीत चुगल खोर है चमचा है चमचा अब न्यू घूर के मत देखे यहां केले में मैं आपसा अपनी कहने वड़ा और तुम क्या सोचते हो तुम कुछ भी करोगे कुछ भी अनाप्शन आप बोलोगे और मैं कुछ नहीं करोंगी अरे यार तु आज जादे गुस्से में लग रही है चल तुझा आज मैं तेरा मन पसंद पीज़ा खिला के लाता हूँ और कोफी पिला के लाता हूँ अपनी बकवास बंद करो और जाकर मेरा कमरा साफ करो और मेरे कपड़े भी दूल देना यू मेरा काम है? हाँ तुमारा है मैं न करता? ठीक है मत करो मैं तुमारी वो वीडियो और तुमारे खिलाफ एक रिपोर्ट त्यार करके उपर भेज देती हूँ और तुम्हें पता भी होगा सब लोग तुमारे खिलाफ है चोकी में और साइन भी कर देंगे वो लोग भेज़ दू? जा रहा हूँ मैं? कहां? सफाई करन लगते धोन हाँ भई क्या बाते वड़ी थी मैडम से? अरा चल रही थी महरी कुछ प्यार महबबत की बात तु क्या ले है? अपना काम कर ले कुछ लोग चमचा गिरी करने से बाज नहीं आते हैं चमचा हो चमचा मैं हूँ मैडम का चमचा चमचा हो चमचा हाँ पूछ पढ़वा लिए मेरी चला जा गया भाग के भितर को भिन बिनाता हुया अरे राम पाले यू अजी दिवान जी मैं नू कहूं था चाए खड़ी चमच की लानी या खड़े चमचे की बाज चाचा मारी निया तो खड़ी चमच की चलेगी आज मेडम की खड़े चमचे की चलेगी बना दे हम बेवफा हर गिजन थे पर चमचे हमें तंग करते रहे हम भी उनी से पंगा लेते रहे पंगा लेते रहे कि अरे अब कौण मर्या कि यह दूस्य साहबны सां जहिं जहिन और के चलनना रांपाल डूटी कर रहो मेडम की और कैसा काम चल आपकी मेडम का हाँ शहाब इसे वीचाली कुछ भी ना पता सारा काम तो मुझे करना पड़ है पता नी से किस ने एसाई बना दिया अच्छा यह कुछ नहीं जानती ना जी अगर मैं ना सम्हाडूं या मैं इश चोक्की में ना हूं तो एक दिन भी सोक्की चला के दिखा दो तो मैं भी हैं यूँ अच्छा एसी बात है हाँ जी ऐसी बात है सहब अपसर तो हम पाल से पंगा, मुकाबला मुकाबला अरे अब कोण आ गया? ओहो अमीत हेलो अरे मैं अमीत बोल रहो है अमीत सुना के हाले मा कैसी चाची की तबीयत बताने के लिए हो तो तुझा फोन कर रहा हूं अरे बहुत तवियत खराब है यार उसकी क्या बताऊं यार एक बार तो आ जाता कम से कम तुझे ही याद करती रहा है और मैं जब भी कहूं चाच्चे बुला दूं से तो यूं कह वे न उसे नोक्रिकरंदे हेलो, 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 हाँ हाँ हेलो, मैं आउंगा जल्दी आउंगा, तु मा का ख्याल रखी है, ठीक है भाई, ठीक है चाची रवाई लेले, अपणा, तु जाद परिसान मत होक रहे, अरे जद राम पाल इहाँ ना है, तो मुझे तो यह काम करना पड़ेगा, तंन बता दी, इख्या है उसे मेरे बेमारी के बारे में, तूससा मत बता करें भाया, वो मेरी टैन्सन लेवेगा, उसा करलन दे डूटी, डूटी तो वो करता ही रहे भै, रेक दिन को आएगा वो खबर ले लेगा, तो कौन से दुनिया रुख जाएगी उसके भी ना, चल अराम कर ले अब, भागवान, जैहिंद, मुझे छुट्टी चाहिए, छुट्टी नहीं मिलेगी, मेरी मा बीमार है, मुझे उसते मिलन जाना है, तुमारी मा सक्त बीमार है, क्या, हाँ, उसके बुखार सा हो रहा है, उसे देखन भी ना जाऊ, मैडम, मुझे भी छुट् चुट्टी, मुझे अपनी घरवाली को डॉक्टर को दिखाना जाना, जाओ, जैहिंद, मैं, जैहिंद, यू अपनी घरवाली को खुमान जाओगा, तो इसे चुट्टी, मेरी मा बीमार है, तो चुट्टी नहीं, मेरी मा इसकी घरवाली ते भी कही गुजुरी है, यह पाष्टुन Camden तो सब मुझे देखना पड़े हैं यह डिव तो ठीक है महएंत्य तो बहुत हो आप अजी बस आसिरवाद है आप जैसे बड़े बुढ़ों का मैं तो नहीं कह रहा था अब ये आगी हैं तो केस सोल होई जाओगा मैं इने समझा दूँ असारा केस के मामले में तो ये सोल कर लेंगी और नहीं कर पाऊंगी तो मैं हूँ ना मैं इनकी परेशानी दूर कर दूँआ जी बिल्कुल हम तो मेडम जी सही हो कह हैं अकियो मामला सा निवड़ जाता तो बड़ी महरवानी होती देखिए मुझे इस मर्डर केस के बारे में कोई जानकारी नहीं है मुझे सब पता मैं बता दूआ परधान जी चोकी चलाना इतना आसान काम नहीं है खासतोर से चोकी जब गदो से चलानी पड़ रही हो मतलब मतलब परधान जी जब घर में उरत की चलती हो तो के होगा बेड़ा ही गरग होगा जी फिर तो वो ही हो रहा जी जादा मत बोलो केस की फाइल लेकर आओ हाँ हाँ ले आ रहा हूँ प्रधान जी चिंता मत करो देखती हूँ इस केस को और करती हूँ इस काम को बहुत बहुत महरवानी जी आपकी राम राम जी ध्यान रागियो जी इस केस का मुझे खावगी केसे देख ले महाबत तमीज हो तुम एह ऐसा तो कही ना लिखे रहा हाँ तो इस केस की जादा जानकारी तुमें है अगर ये मुझसे सॉल्व नहीं हुआ तो ये तुम करोगे हाँ वो तो है ही जब चोकी में किसी पे कोई केस सॉल नहीं होता तो उसे रामपाल ही करता है अजी मैडम अब कौन सा केस ओप दिया इस है मडर केस है और तुमने भी मुझे नहीं बताया कि कोई मडर केस भी है अजी मैडम मैंने तो नूनी बताया उसमें अच्छे दुरंदर फेल हो लिए किसी कुछ पता ना चला अच्छा ऐसा है क्या हाँ जी मैडम उसका कोई सुराग नहीं है पता नहीं पंदर लिखा है जने क्या है हम इस बार तो फस गया तुमारा देसी जेमस बोंड जी कहा है का जेमस बोंड अब पता चलेगा उसकी असलेत का जब इस केस को देखेगा हम इससे अगर ये केस सॉल्व नहीं हुआ तो इसका बिस्तर तो मैं बांदूंगी यहां से चाचा बिस्तर आदमी के घरवाली ही बांद सकती है औरों के बसकी नहीं है या क्या बात बताई भाई तैन ने मारी समझ में नहीं आई मैं बताऊंगा जब आदमी तड़की उठेए सोक है तो वे बिस्तर घरवाली धरए ना तै करके है हाँ बिलकुल बस और अगर आदमी को कहीं फस्वावे तो घरवाली फस्वावे भाई बात तू सुन ले लाली बिया करना बहुत गलत है फिर भी करना तो पड़ा गाई अजी मैडम जी कल में जो गोल गप्पे लाया तो कैसे लगे आपको आरे भाई सुर्जीत पाल जी गोल गप्पे बढ़ेगा जब के थे फिर लेकर आना किसी दिन जी मैडम जी जब आपको मेरी घरवाली को बहुत पसंद है मेरी घरवाली उनको लोगप्पो को बहुत खाती है ओके अच्छा सुर्जीत ये बताओ हमने जो ये मामला इसको सोपा है ये इसको सोल्व कर पाएगा इसको या नहीं? अजी मैडम जी दस जणम सोल्व न कर पाने का इसना आज तक कराई क्या है? किया कुछ नहीं उसने कल से जब से उसे वो केस दिया है उसके तोते उड़े हुए हैं सही कहारो मैडम जी तोते नहीं है केस उसका सब कुछ उड़ा देगा अगर अगर घंटे तुमारी चाय ना मिला तो दिमाग खराब हो जाता है चाचा चाय तनी कड़क बनाओ जब आप अरे पुलिस वालों को भी कड़क चाय नहीं देंगे तो पुलिस वाले कड़क होंगे कैसे? वही तो जी तो समझे देख रिचा मैंने गाना डुन्ड़ा तेरे लिए दोनों साथ में रेल बनाएंगे ठीक है? आजा यू कैमरा है नाटक करियो बढ़िया बढ़िया बनगीरील अरे क्या करते रहो तम यो चाच्चा यू रील है रील? अरे रील तो वा हो जिसमें धगा काड के सुई में दे चाच्चा इसमें गाने बज़े हैं गाने तो उस रिकोर्ड में बज़क रहते जिसमें हम धर्मिंदर के सुने थे चाच्छा यो आज कल का टाइम है, आज कल का टाइम है, चाच्छा लो तम होरी एक वीडियो बनाओ, अच्छा किस तरह बनेगी, इस तर्य बनेगी चाच्छा यो वाला बटन दवा दियो, अच्छा चलो भाई नू भी करेंगे, लाओ चैचा हो गया मैडम आगी जैंद ये क्या हरकते हैं सस्पेंड हो जाओगे इससे पहले भी एक केस हो चुका है पता होगा न जी मैडम और बना ले रिल ये क्या कराते रहते हो आप पता नहीं मैडम जी मुझे तो कुछ भी पता नहीं अपने आप ही कुछ ना कुछ करते ही रहे आपको कुछ पता ही नहीं होता और यहां सब कुछ हो जाता है खोका बंद करवाना पड़ेगा आपका मैडम जी चाहे बेजू हम से काबूल हुई जो ये सजा हम का मिली जो ये सजा हम का मिली चत्रपाल जी मैडम कोई नया मामला तो नहीं है नया मामला और वो का है रामपाल जी महराज रामपाल महराज तो अंदर यह है ठीक है तो चलो तुम पानी फिलवाओ जी मैं लीजिए मैडम जहिन जहिन क्या हुआ उस मडर केस का या ऐसे ही है जैसे वो पहले था क्या समझ रखा तुम चोकी वालों ने तुम्हारे बाप का राज है क्या अरे नेता जी सांथ हो जाओ बैट जाओ बैट का पता यह जो भी बात है अरे होता क्या हम अपना देश पार्टी के जिलाओ पाध्यक्स हैं और हम ने कितने पुलिस वालों को सस्पेंड करा दिया ना जाने कितने लोग घर में बिठा दिये और हमने कितने पुलिस चोकी इंचार्जों की नोगरी घच्चकाओं में तुने मेरा ही आदमी पकड़ तू क्या समझती है चोकी इंचार्ज होके पठान मंतरी बन गई ओ नेता क्यों चोकी को जिर्फ पे ढठारा के बात होगी अरे ये चोकी इंचार्ज रहेगी नहीं ये तो कल तक मेरे पैर पकड़ेगी पैर अरे तेरी पहणगा पढ़ी नेतर मारूं तू तो सब लेक कि या बत कमशी है अजय यूई ना लिया पढ़ रहा कमाल है तुम्हें पता है वह मैं और राम कर रह ने उसकी आदमी क्यों पझट रखा है देखो ये मामला मडर केस का है और मडर केस वैसे ही निखुलता सक मैं पता नहीं कौन-कौन पकड़ना पड़ता है तुमने किस-किस को पकड़ लिया देखो इस केस का कोई सुराग तो था नी बस एक ही सुराग ता पंदरे नंबर तो मनें 15 नंबर सम्मंदित सब लोग पकड मतलब जिसका मकान नंबर पंद्रे ता वो पकड लिया जिसकी दुकान का नंबर पंद्रे ता वो पकड लिया एक की मोड साही गिल का नंबर पंद्रे ता वो पकड़ा एक के ट्यक्टर का नंबर पंद्रे ता वो पकड़ा एक तो मेरे आके नुगरा हाँ वै व्याके तारिक का है तो वो दूसर रख रहा पंदरे तारीक का मा का यहां आजा मैं बताता हूं भ्याक है तारीक का है फिर मैं उन्हें ले के चला तो एक मेरे धोरे दोड़े आया अब दिवान जी पंदरा सो रुपे खुले मिल जांगे मा का आजा चोक की में दुआ खुलू आ के तुझे ऐसे मन ने पंदरे नंबर संबंदित भूस सारे लोग पकड़ राखे हैं सुर्जी सिंग का बैज नंबर भी पंदरा कहो तो अंदर कर दूँ शड़ाब मूर खो दूँ हेलो, जैहिंद सर जैहिंद, अरे बई ये क्या बत्ते मीजी होई, नीता जी के साथ आपकी चोकी में क्या बताऊं सर, आपने एक से एक छटा हूँ आदमी चोकी में छोड़ रखा है और सबसे बड़ा मूर्क तो ये रामपाल है और जब तक ये चोकी में, आप ये में समझना कि कोई भी कामिया सीधा हो सकता है ओके, ठीक है, तुम अपने इस तर से इस मामले को देखो ओके सर, जैहिंद सर देख रहे हो तुमारी वज़े से मुझे कितनी सुननी पड़ी है तुम्हें तो मेरी गलती दिखाई देव है देखने रहते हो साड़ा तेरे सिर्प चड़ा जारा तर न्यू लगाये थे उसमें दो तो तुम्हें क्या प्रवलम थी, मैं बात कर रही थी न अब उन सब लोगों को बाहर लेकर आओ जो तुमने पकड़ रखे हैं और उनसे माफी मांगो और छोड़ दो माफी माफी या रामपाल रामपाल कहीं का डीम लग रहा है डी आई जी जाओ उन्हें अंदर से बाहर लेकर आओ राजबीर ले आई ये भाई चलो बह्या आजो सरे बार तो सरे गलें में चलो चलो ना जो चलो चलो और आगे हो जाओ अने रोल जाओ इदर रोल जाओ चलो चलो अरे काड़ो ना इदर आजाओ आके आजाओ इकाद़ा अरे तु काड़ा दिल चल खड़े हो जाओ बस खड़े हो जाओ इदर देखिए आप सभी लोग जानते हैं मडर केस कितना संगीन है पुलिस को अपनी कारेवाई करनी पड़ती है अच्छा ये बताईए नेता जी का आदमी कौन सा है मैं? मैं हो जी रुको रामपाल रुको स्टॉप दिस रामपाल स्टॉप रामपाल आईसे स्टॉप अजी सब बता दुआ तरोक जी को मुझे मानने से लगए भूल्ड रामपाल अच्छा तुमने क्यों किया है मडर पंद्रभी के जमीन का मामला था जी पंद्रभी के जमीन का क्या मामला था अजी जगदीज ने पंद्रभी के जमीन करीदी थी और उसने मेरे नाम करा दी किनी कारोने से उसके नाम जमीन नहीं हो सकती थी उसने कहा था कि वो बाद में जमीन अपने नाम करा लेगा अच्छा फिर? फिर मेरे बन में फर्क आ गया जी और मैंने उसका मडल कर गया मैडम ओहो सुर जी इसका बयान दर्ज करके कस्टडी में लो और बाकी लोगों को जाने दो ठीके मैडम देखिए केस की संगीनता को देखते हुए आप लोगों को शक्याधार पर पकड़ा था क्यूंकि अब असली मुझरिम मिल चुका है तो आप लोग अपने अपने घर जा सकते चलो चलो दैन मत तोड़ दियो कोई सा चलो हलो जैहिन सर जैहिन मैं यह कह रहा था आपकी चौकी का एक मडर केस है उसका क्या रहा सर वो मैंने कल ही अपने अंडर लिया है और कातिल को पकड़ भी लिया है वेरी गुड अच्छा लगा यह सुनकर वेरी गुड जैहिन सर तन्य सोल करा यू केस हां तो यह भगवान पहले जुटे मर जाए करें ते अब तो बुखार भी न चड़ता अच्छा तुमने तो कितने निर्दोस लोगों को अंदर कर दिया था अगर मैंना आती तो यह मामला कितना तूल पकड़ सकता था अरा तो तूल को हम देखते ना तुम्हें तो कुछ पता है नी सोशल मीडिया इतना एक्टिव है एक बात को कहीं भी जाने में जरावी देर नी लगती मुझे बनाओ मत यू केस मन ने खोल ले आए इसे मेरे नाम लिख तुम बेवजा निर्दोस लोगों को पकड़ कर ला है लो मेडम जी आपके लिए पनी लाओं ट्वेल्बस अ बहुत ठंडा थैंक यू पानी थोड़ा हमें भी दिखा दो आज़ा भाई पीछे बैट जा देखो सुर्जीत एक एक करके चोकी के सभी मामले निबठते जा रहे हैं हाँ जी मेडम जबसे आप आई ही कमाल हो गया कोई भी केस बच नहीं रहा पराना पूछ नहीं दी भगवान ने बिचारे के नहीं तो और कोई कसर बाग की नहीं है क्या मतलब है तुमारा जबसे हम आया हमने सारे केस खतम कर दिये जो तुमने पतानी कब से पैंडिंग कर रखे थे हाँ हाँ ये सारे केस तम नहीं तो सोल करें है राष्टपती पुरुसकार मिलना चीए तह मैं तो वो तो मिलेगा एक ना एक दिन तुम चिंता मत करो बिल्कुल मैडम जी आप जैसे काम कर रही है आपको तो एक दिन पुरुसकार मिल नहीं है हाई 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 पूछ भी हली देख लो मैटम जी इसको अगर मैं कुछ कहता नहीं तो सस्पेंड होना है तुम्हें एक दिन मैं बता रही हूँ हाँ हाँ करवालियो न तम दोनों मिलके करवालियो देखें हमें जरूरत नहीं पड़ेगी तुम अपने करमों से ही हो जाओगे ओहो दुनिया कितनी ऐसान फरामोस है भई हाँ हाँ ये दुनिया तुम्हारे ऐसानों के नीचे ही तो दबी पड़ी है चलो अब कहीं चलो मुझे नीम्बू पानी पीना है या फिर चाय चाय तो चाचा बना वे अन्निम्बू पानी यू बना सके औरों के तो बसकी नी तु के ले वे अगर मैडम कहींगी तो बना दूँगा हाँ बना तो देगाई तु तो पक्के वाडा है चलो मैं कहीं और लेके चलता हूं तमे राम राम दरोगा जी आओ जी आओ बैठो जी बैठो बैठो जी आजओ और सुनाओ मैडम जी क्या सेवा करी जाए आपकी बैए कुछ बनवादे मैडम जी कि निया और कुछ सेवा क्या करता परधान जी जी ठीक है नई नई ऐसी कोई बात नहीं है परधान जी जी हमें सेवा का मुका मिल रहा है इस सच्छी क्या बात होगी आप बताओ ना क्या बनवाना है बनवादो ये जो कुछ कह मैं बताओ हलका फुलका खाना चाहती हूँ परधान जी हलका दाल फुलका बनवा दूँ नहीं नहीं खिचडी बनवा दो जी बिलकुल और आपके लिए क्या बनवा दूँ सुरजीत जी यूँ खाओगा खड़ अरे दिवान जी ऐसी बात क्यूं करते हो देखो मैडम खिचडी खा रही है मैडम तो उपर तो यूखा नहीं सकता तो इसते नीचे खड़ बचे है और आपके लिए रामपाल जी मेरनिया कुछ भी बनवा दियो सा भाजा में रे कल्वा ओ कल्वा अपा कहां मर गया जल्दिया वैसे यही भूमते रहेंगे और काम पर हाथ नहीं आने के हाँ जी दरोबन जी के लिए एक खिचडी और बाकी के लिए दाल फुलका बनवा दे जा चल जल्दी कर जा जल्दी के प्रधानी से भटा पट प्रधान जी हमने आपका वो मडर केस सॉल्व कर दिया जी हम तो सोच भी नहीं सकते बताओ उसका साथी ऐसा काम कर सके है हाँ जी देखो आज कलके तो साथी ही कतनाक हो रहे हैं हाँ तो बचके रहे कर मडर हो जाए कैसी बात कर रहे हो रामपाल जी मैडम जरा एक मिर्ट आना मैडम जी गाओं के आसपास कुछ लोग कच्ची सराब तोड़ते हैं और बेचते हैं आप इस तरफ थोड़ा ध्यान तो दो हाँ हाँ बिल्कुल हमें बताना हम उनको पकड़ेंगे ठीक है मैं आपको आज रात को फोन करूँगा और जगे बताऊँगा ठीक है आप मुझे बताना पर ये बात आप अपने तकी राखियो आपकी चोकी के कुछ सिपाई उनसे मिले गुए हैं अच्छा ऐसी बात है क्या चलिए देखते हैं पर आपकोड मरा इतनी रात को इसके के परेशान निया या सो क्यूं न जाती है हलो हलो कहा हो तुम मैं अपने कमरे में हूँ वहां क्या कर रहे हो कमरे में केकर एक रहा आद में सो रहे हूँ मैंने तुमारी night duty लगा थी तुम सो रहे हो हाँ तो मैं मर जाऊं डूटी करकर के हम भी डूटी पर हैं हम तो नहीं मरे तुम 24 गंटे की डूटी ना करते हो मेरी डे नाइट डे नाइट चल रही है कितने दिन से अपनी बखवास बंद करो और टाइम वेस्ट मत करो जल्दी आओ कहा आना है चोकी में मैं डूटी पर हूँ ऐसी के आफ़त आगी मुझे नीद आ रही है जल्दी आओ हमें कहीं रेड मारने जाना है तो रेड मारने जाना तो तेरा चमचा होगा कोई और होगा मत ले जा मुझे मस समझाओ जल्दी आओ काट दिया पता ना किस ने इसे चोकीन चार्ज बना दिया अब जाना पड़ेगा ना टेंटे टेंटे करती रहे होगी पता नी क्या समस्ता है अपने आपको डूटी छोड़कर सोया हुआ है किसी आदमे को सोन मत दियो दो चार घंटे जादा पड़िये सोने की तो घर चले जाओ नोकरी छोड़कर फिर सोते रहना ये पुलिस की नोकरी है तो पुलिस वाले सो नी सकते क्या या वो सोते नी है बकवास बन करो हमें रेड मारने जाना है किसकी रेड मारने जाना है मुझे पता चला है कि जंगल में कोई देशी दारू बनाता है कोई दारू पारू ना बनाता है मुझे सूचना मिली है ओहो इसका मतलब चोक्की में कोई चुगल खोर भी है चुगल खोर मतलब? मतलब सूचना किसी मुकबर ने दिये या वैसे ही दुक्का मार रही हो खास सूतरों से सूचना मिली है जल्दी चलो अब उधर कहां जा रहे हो ड्रेस तो पहरिया हूँ उसकी कोई जरूरत नहीं है तब तक वो लोग भाग जाएंगे अरे यार दारू की रेड मारन जा रहे हैं किसी ने मेरी भेट चड़ा दी तो कोई भेट नी चड़ा रहा जल्दी चलो अब उधर कहां जा रहे हो मैं बाथरूम भी न जाऊं के हेलो हेलो अबे ओ हेलो कहा हो साब भट्टी पयाम तो भट्टी पयाओ तो जल्दी भाग जाओ मैडम को पता चल गया वो रेड डालने आ रही है साब आप रोकनो उन्हें हम तो आपको पैसे देते हैं अबे गधे पैसा देते हूं जबी तो फोन कर रहा हूं वरना मैं के कर रहा होता तो मैं पता नहीं है तो साब अब हम क्या करें भाग जाओ भाग जाओ चलो पर चलो सारा सामान तो मैटे पुलिस को पता लग क्या भाग यहां से तुम किससे बाते कर रहे थे अंदर मैं बाध्रूम करते हुए थोड़ा गुणगुणा लेता हूं वो गाने की अवाज नहीं थी अरे अब देर नहीं होरी के वो लोग भाग जाँगे चलो देखती हूं क्या कर लोगे तुम मैं उनका भुस भर दूआ बुस तो यू भर गया है हां तम कैसे अब लो यहां एक गड़ी तो डाल गया नू सुन रहा दूसरी गड़ी लें जा रहा फिर यह लोई नहीं आ जाएगा क्या बुस तीसरी तो ना ले रहा कदी हनलो भी भर जा राम जरने के कर रहा हो चलो हम देखेंगे बुस भर दिया मेरे खोके में बुस भर दिया खोके में है कि कИ यहीं का जा रहे हैं पहाड़ों पाहाड़ों पहां पहाड़ों पे शाण पागज समझ रहे हो हमें जानबुचका देर कर रहे हो अरे मुझे नियू लगाक मसूरिया नेनी ताल जारी दिखेले के हमें सब अपनी ये सिरी बाते अपने पास रखो कर दो तुम किधर से जाओगे? जिधर मर्जी से भेज दे? तुम और राजवीर लेफ्ट साइड जाना, मैं और सुर्जीट राइट साइड जाएंगे. ठीक है? और सुनो, जब हम कॉल देंगे तब तुम आ जाना, और जब तुम कॉल दोगे तब हम आ जाएंगे. हाँ ठीक है आ जांगे पक्का आई जाना अरे पक्का मर्द की जबान है ये जुबान में पहले भी देख चुकी हूँ अब बता भाई के एक रूँ तिरा जुगाड करा था दारू मैं यू भी नास होगा इस मैडम की वज़त है यार भाग साथ दे ही नहीं रहा मेरा तो जोन से भी काम मात गेर उसमें बिल्ली लोच्टी पाव है जल मरन दे अब देखेंगे ठीक है ना चल तू बैठ तू बैठ और जो इसने देख लिया अब देख लिया तो देखन दे तू बैठ जा चल मैं पीड़ी बैड़ी पीलू तू देखता शी रही है जी मैडम जी देखके चलिए पॉला मिसर जीत शराब तो बनती है और यहीं बनती है जी मैडम लगता है वो लोग हमारे आने से पहले भाग गए सही कह रही है मैडम चलो फिर देखते हैं कब तक भागते हैं वो लोग ठीक है मैडम हेलो अरे का हो तुम साब हम थो भाग गए हाँ भाग जाओ भाग जाओ तुम्हारा हमसे गाड़ी में बैठे हो हाथ तो हम केक रहे हम तो बहुत दूर लोग घूम के आए हैं हमें नहीं मिला कोई तमें मिला हाँ मिला हाँ कोण मिला इसकेपीछे देशी दारों के भट्ट कर नहीं जा सकते छोड़ूंगी नहीं मैं those are my जोडिये कोण के राच फोड़ने की निया वो लोग हमारे आने से पहले भाग गए इसका मतलब जानते हो तुम यह मतलब वे पकड़े नहीं गए नहीं इसका मतलब हमारे आने की सूचना उन्हें पहले ही मिल गई थी इसका मतलब हमारे लोगों में से उन लोगों से कोई न कोई मिला हुआ है हमारे लोगों में से तो मैं तो तेरा लोग नहीं हूँ शड़ाप यू नॉंसेंस जैहिन मेडम जैहिन जैहिन मेडम जैहिन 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 मैंने तुम्हारी ड्यूटी चोकी में लगाई थी तुम कहां गूम रहे हो मैं किसी जरूरी काम भी न जाओं के लोगों को तो गोड़ गप्पे खान की चुट्टी मिले हैं हमें जरूरी काम भी मत जान दे करो देखो मुझे चुट्टी चीए मुझे घर जाना है और मुझे आराम की जरूत है मैं सोंगा मैं दिन रात की डूटी कर रहा हूं हाँ तो जूटी करने की तन्खा मिलती है, फिरी में थोड़ा ही न करते हो 24 गंटे जूटी करने की तन्खा मिले देखो मेरा दिमाग राम मत करो, अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम है तो उपर शिकायत करो राम पाल को उपर नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है राम पाल खुद इतना दम रखता है, राम पाल अपनी मर्जी का मालिक है जिस दिन दिमाग फिर है न, उतिन ठाक है थेला चला जाऊँगा अब कहां चले तुम? कमरे पे जा रहा हूँ अभी ड्यूटी बागी है तुम्हारी मैं जा रहा हूँ, मैं सोऊँगा तुम्हारी ड्यूटी टाइमिंग कौन पूरी करेगा यू करेगा इसकी भी लगा देकर, यू पांच बज़ दू चला जा आज रात की तुम्हारी ड्यूटी है के यू, मुझे नहीं करनी ड्यूटी फूटी जमचा पाल रहा है, इसे तो लगाती नहीं, मुझे लगाऊ रहा है इसकी रात की ड्यूटी चड़ा दो, ना आए तो मुझे बताना जी मेडम रामपाल कुछ चड़ादा सूली बै ड्यूटी करनी हो, तो रामपाल छोट्टे जैनी हो, तो सर्जेत दिन के ड्यूटे तो रामपाल रात के ड्यूटे तो रामपाल ओ भाई, थोड़ी सी दया मेरे पकर दे रामपाल सिंग वागी तो मरवा वगा के ओ राजवीर, राजवीर तेरा जम्प लगवाना, तो लाग रूपे का जम्प समाज़िया? ओ दाता हाथ जोड़ू मैं भाई तो रोले ना दे लग रहा मेरा तो जम्प ओ राजवीर, वो के गहे करे तु? जोटे सब के लगाओ ना बराबर, तो मैं जानू जोटे सब के, वो चम्चा, कहा है वो चम्चा? ओ राजवीर, चम्चे के भी लगाओ, इसके मैनम के लगाओ ना? अरे, जोटी करो, जोटे? ओ भाई मा, जोड़ू तु मान जा अर अरवीर, क्या चारिया ये, क्योँ चिड़ती है मेर से? चिड़ती है! आजी ओवगा के सस्पेंड? काउन सस्पेंड कर देगा रांपाल सिंग को? एए, काउन सस्पेंड कर देगा? मैं राम पाल सिंह चलाता यह चोकी राम पाल सेंग तरह राम पाल सिंह रहा यह देख ऑगळा चाचा झंप को कोई ला नहीं सकता ना न कोई नी जोड़ा नी सकता को सब श्रगी स्वस्ञीं सबस्पन नी कर सकता ले मेरे भाया ले दारू ले मेरे भैया ले दारू ले मेरे बाहन अले तारू अई चाचा और सुना अई सब सुनो गणा सुना चाचा और अजबी सिंग्ग चाचा एक नंबर एक नंबर गाना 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 एक नंब कर सकता चाचा तुम गहना सुनाते हो न चाय भी बनाते हो चाय जब बनाते हो वे राइवीर सिंग चाचा जब चाय बनाता है एक नमबर चाय बनाता है एक नमबर चाय बनाता है एक नमबर चाय चाचा बनाता है ओ चाचा बनाता है एक नमबर नै यह जोव्ट ओर मेरे भैया ले नमेरे भाया ले दारू मेरे भ्या सब्सक्ता सबस्यती उह कोई जच कर रहा है कोई भाई डट ज़ा राप याधरी कोई जच नहीं कर सकता जाचा का गाना बंद नी होने चीज़ जाचा अरे मेरे भाई याले तारू तुन यहार चाचा का गाना सून चाचा बहुत शुन ये तेरे गाने तुब डालेस दुपारेश चले दा मरी नोकरी जानको अरी हम आथ जोड़े तुझा अब धंके सुना और यह बाद के इंचार जी मेरा कोटाव खडवाला तक यह मेरा अरा भाई वाजगी आये बुला ले तूख किसी को बुला ये चोकी रामपाल सिंग के बीना चला के दिखा दो कोई एक केस परकड़ के दिखा दो कोई नए जूटी करके दिखा दो सब जले जाते हैं यहां से रामपाल सिंग करता है रामपाल सिंग और राजबिर ले मेरा गिलास कहा है गिलास दो मेरा रामपाल सिंग भितर जाके पीले भाई भितर क्यों पीले राजबिर सिंग तुम जर्टे हो जर्टे हो जर्टे हो जर्टे हो रामपाल सिंग नहीं डरता यह देख यहाई यहाई पिरेख देख भाई इवनी पिनी खड़ा हुटा एक प्राग लगा एंजोए कर एंजोए कुर्सी जाड़ रहा है जाड़ा है जाड़ा है चाचा तदा करना क्यासे बंद हो गया प्राग बना दे अच्छा का हो पूरा का हो सच्छा का हो जुटा का हो तारू हो कई खलास हमका मावी तो राजवीर सिंग एक पैक मारेंगे देव जल्दी करो तो दुनिया के रखवाले सुन दर्द भरे मेरे नाले अर तू तो होगा सस्पेंड मेरे खोगे मेरे लगे के जाले क्या सस्पेंड हो जाचा जाचा तरहा खोगा यही रहेगा और तने जारू नहीं थी पाड़ के फैंग दूए से समन्ठी है ना क्या एक या है क्या है जोटी पहोँ अन दूटी रामपाल सिंग इस ऑन दूटी यह उंडर्सटइड ओके ओए चाचा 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 ओए ये के ड्रामा है यहां अच्छा मेरी डूटी ड्रामा है और इसका अराम भी शुराफ़त है के इस राम पल्जिंग खोलता है नाम ये लिखती है अपना है मैं इस सुभवात करूगी सुभवात क्यों होगी बात अभी उगई है इस से बोलोई अभी चला जाए यहाँ से यहाँ चला जाए डूटी पे हूँ एसा ही नी हूँ डूटी पे हूँ यह बैठा रमपल सिंग है कोई उठागे दिखा दो इस टाइम चोकी का मलक रमपल सिंग है रमपल सिंग रमपल सिंग रामपालचेंग, रामपालचेंग, सुनो, खड़ो एक बार रामपालचेंग, क्या हुआ इसे? कुछ नहीं मैडम, पीली आज वैसे पीता नहीं है आज कई पैक पीली है, तब यची थुड़ी, पताना कैसी होड़ी, ठीक सी नहीं है अच्छा, ये कभी दारू नहीं पीता नहीं मैडम, कभी नहीं पीता, हमारे साथ रह, आज पतानी क्यों इतनी दारू पीली रामपाल, रामपाल, हेलो, लिसन, रामपाल, तू मीसे पकड़ो, यहां कोई नहीं है क्या चलो, मैं पकड़ती हूँ, उस साइड से राजवीर संभाल के, अराम से, अराम से राजवीर चलो कितना बेवकूफ है, ड्यूटी पर भी दारू पीके आता है राजवीर सिंग, इसके जूते उतार दो कितना बेवकूफ है, बन्हों कितना बेवकूफ है कितना बेवकूफाँ राजवीर सिंग इनका पर्स रख देना और इनके कपड़े भी चेंज कर देना ठीक है मेड़ों जाए तो बढ़िया चाचा चाय तो बहुत बढ़िया और जो अब आगा होगा ना वह बहुत बढ़िया होगा अब रामपाल बचना नहीं सस्पेंड होगा अच्छा क्यूं बचना यो भी नहीं राजबीर भी रात यो भी उसकी साथ जब अंगावा हुआ क्यों मैं मैं अपनी डूटी पर था वो दारूपी होए तो मैं मैं इस ते मेरा के मतलब है तो मैं ते देख्या कदी दारूपी ते वया देख तू भी होगा और बचना चाचा का खुक्का भी नहीं राज चाचन दो पिलवाई थी उससे मेरा खुक्का अरे तम संडो की लड़ाई में मेरे इस खुक्क्य का क्यूं नास करो रेक बात तो बताओ रामपाल कलिया दारू रग गया नमकीन रग गया पानी रग गया और मुझे सकत ही दायत देख्या था कहन लगा अगर नो बजी से पहले चला गया ना चाचा फिर देखिए मेरा जात्तर है रामपाल के आग्या कुछ बोलने का चाचा कुछ भी कहलो मैडम या तो से सस्पेंड करा के माननेगी ये लाइन हजीर करा के भचना नहीं यो भी औ उसका बालबंक नियाने का हुआ हुआ यह जहिंद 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 चत्रपाल जी मेडम रामपाल नी आया अभी तक अभी तक तो आया नी सोकर नी उठाओ का शायद पता नी में ठीक है झाली करे अबाल नी आया बसे प्रूबंस का उलता वो में प्रूबंस का आवरा नी ओन्युटर्बंस करेंग्टर्ण से जहिंयार यह जहिंद प्रूबंस का जबाल प्रूबंस को नी की साथ हुआ अल्ड़ अरे यार अब चोकी कैसे जाऊंगा तुमारी तो रिपोर्ट भेजूंगी मैं उपर तुमारे जैसे इंसान को सस्पैंड हो जाना चाहिए ड्यूटी पर दारू पीकर हंगामा करते हो चोकी इन चार्ज को चैलेंज करते हो ये भी नहीं सोसते कि वो एक लड़की है तुमारे अंदर शर्म नाम की चीज है के नहीं मुझे देख लोगे मुझे से रात को ही बात करोगे चोकी के मालिक हो तुम जल्दी से चोकी में आओ आज मैं तुम्हें आउट करूँगी दादा, गुंडा, मवाली, बदमाश ऐसा कॉंस्टेबल मुझे नहीं चाहिए मेरी चोकी में जेहिन माडम मैंनू कहा रहा था गल्ती तो वह थी ही मुझे भी बड़ा बुरा सा महसूस हो रहा है अरे यार मैं कुछ कह रहा हूं सुन तो सही अरे यार जब मैं अपनी गल्ती मान रहा हूं फेर भी अरे सुन तो सही देखो जब किसी पर गल्ती हो जावे और वो अपनी गल्ती मान रहा हो तो उसे माफ कर देना चीह है अरे यार मैं कुछ कह रहा हूं सुन तो मैडम जी जड़ाएक पर यह देख लेते ये जो बटवारे का मामला था इसका क्या हुआ ये तो जी मने निप्टा दिया था हाँ जी हाँ तो इसमें लिखित समझोता लगाओ न हाँ वो मेरे उस दिन ध्यान ने रहा है मैं आज ले आऊ पुलिस का कोई भी काम बातों से नहीं होता जब तक इसमें फैसला नामा नहीं होगा तब तक इसके कोई माइन नहीं है पता है न तुम्हें हाँ तो मैं कह रहा हूं आज ले आओंगा ना फैसला नामा मंगाकर इसमें लगाओ हाँ तो मैं ले आऊं जाकर फैसला नामा मुझे नहीं पता मैं तुम्हारी report तियार कर रही हूं उपर भेज और वेजनी है मुझे अरे यार मेरा career बिलकुल बे दाग है तु इसमें क्यों दाग लगा रही है मेरी बात तो सुन मैं तुम्हारी गल्फ्रेंड नी हो जो तुम मेरा हाथ पकड़ रहा हूं मैं चोकी इंचार्ज हो और तुम कॉंस्टेबल हाँ तो गल्फ्रेंड भी थी कदी वो हक तुम खो चुके हो और किसी और को दे चुके हो आदमी दारूपी के खोके गांके जगड़ा कर रहे राजवीर सिंग जाओ दो टंडे लगाओ उसमें जी मेडम दारूपाज का तो यही इलाज है क्यों कहां कहें वे अभी तुम हें कड़े ते इदर को भग्ये तुन नो जाली वे तो अरा जान दे चाचा तु चाय बनाए बैठो दिवान जी अभी बनाए कड़ चाय ना कोई ना रहा लव बीडी पिलाव पले लेए मंडल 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 तो मेरा ही था कोई बात नहीं लिख लियो थारे रिटार्मेंट के कितने दिन रह रहे है रिटार्मेंट नो मान ले 2017 में 2027 में लिखता ही रमा के आण दो तन खोल उबकद करूं है सा अ जा सल यह इसे के लिखनों ना जो और कोई ना नहीं से के लिख़ोगा इशनी जो कह तो कि आई यह यूबँंगे पहले मिलेंगे कहा लिखन जो गगर है आई जा चला इधे रहा आज जो मैडम ठीक करेंगी क्या बात है मैडम जी यह इसकी घर वाली है यह कह रही है रात को सराप्य कर उधम बचाता है मारता पिड़ता है दारू पीने वालों का काम ही क्या होता है गाली देना, मार पिटाई करना मैडम जी, क्या करूँ इसका ये बैठा दारू का एक्सपर्ट इससे पूछ लो अबे सालत तुझे भी अभी मरना था है पहले केस खराब है अजी, रात दो पैक ले लिए होगा कांड दोनों कांडों में क्या बाते करने लगे एए, दारूपी के क्यों हंगामा करता है अजी, मैं कई दिनों से इनने परेशान कर रखा हूँ दिन मैं काम, रात को काम अजी, मैं काम ही काम करूँ तो आराम कद करूँ आफिर मैं भी तो आदमी हूं जी हां तो ये क्या कह रहा है एजी दिन में तो ये काम पे जा मैं घर की छट तूटी पड़ी है तो मैं इनसे कहने लगी दिन में तो तुम्हें टाइम मिलता ना रात कोई ठीक कर दो ए जी दिन में तो मेहनत मजदूरी करूँ और रात कोई उपर चड़ा दे मेरी तो पूरी रात उपर निचे चड़ने में जा जी मैं सोऊं कब जी मैं कौन सा जवजस्ती करती हूँ जिस दिन मन आओ तो बोल दो आज मेरा मन नहीं है सोजाओ दरूपी के हंगामा करने की मार पिटाई करने की क्या जरूएत है और आज इसने मज़े मारा भीजी बड़ा बत तमीज है ओरत पर हाथ उठाता है देंडे लगाओ उसे साले कायर दारूपी के ओरत पर हाथ उठाता है मैं तुझे छोड़ूँ गा नहीं मैं साले तुझे छोड़ रहा हूँ जाके मैडम के पैर पकल लेना समझ या ना हाजी हाजी ठीक है मैडम मुझे माप कर दो आगके से ऐसा नहीं होगा पहले शराब पी कर हंगामा करते हो फिर माफी मांगते हो आज के बाद अगर मैंने तुम्हें कहीं देख लिया या सुन लिया तो हालत खराब कर दूगी हाजी हाजी क्या हाजी हाजी जाए यहां से हाजी हाजी तो अब तो मैं माफ करा समझू जी गारी निकालो हाँ हाँ मुझे पता इसने युस्प जान पुच करा देख लो मैंडम जी इसने युस्प जान पुच करा चलो ठीक है कोई बात नहीं चलो कोई बात